Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइज़ आज का जो व्लॉग है ना वो है मंडे का, बट संडे में जैसे कि छठ पूजा थी तो मैंने उसका भी थोड़ा सा शूट किया था। सोसाइटी में जो है ना तैयारी होने लगी थी तो स्विमिंग पूल में ना पानी वगैरह भरा जाने लगा था, तो ये हिमांशु ने थोड़ी सी क्लिप शूट की थी, तो मैंने सोचा चलो आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर बस स्विमिंग पूल में ना पानी भरा जाने लगा था और शाम तक ना बहुत अच्छे से यहाँ पर लाइट्स वगैरह लग गई थी, बहुत प्यारा लग रहा था। और जो छठ का ये फेस्टिवल है ना वो तो मैं पहली बार देख रही थी। गुड़गांव जब हम रहते थे तो वहाँ से जो है ना स्विमिंग पूल दिखाई नहीं देता था, तो वहाँ हम कभी गए नहीं। और यहाँ पर ना मेरे घर से सब कुछ दिखाई दे रहा था, तो इसको देखकर ना मुझे बहुत अच्छा लगा। इतने अच्छे अच्छे गाने चल रहे थे, इतने सारे लोग थे और मतलब मैंने तो पहली बार ये एक्सपीरियंस किया था ना, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। और ये जो पूजा थी ना, आप सबको पता ही होगा, वो वर्ल्ड कप वाले दिन थी। तो उस दिन ना मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था शूट करने का, इंडिया की हालत देख कर ना बिल्कुल मतलब मन नहीं हुआ। हस्बैंड ने कहा भी कि शूट कर लो, बट मेरा मन नहीं था। तो ये थोड़ी सी क्लिप मैंने जो संध्या अर्घ की थी ना वो शूट की थी। और ये जो ये वाली है ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग की है। तो आप सबको तो पता ही है वर्ल्ड कप हार गई थी इंडिया, तो मैं भी बहुत उदास थी, मतलब मन लग ही नहीं रहा था किसी चीज़ में, इसलिए मैंने कोई व्लॉग शूट नहीं किया। फिर मैंने व्लॉग अपना नेक्स्ट डे यानी मॉर्निंग से स्टार्ट किया है। तो अभी सुबह का टाइम है, नाश्ता वगैरह सब हो गया है। तो यहाँ पर मैं अभी बेड को बनाने के लिए आ गई हूँ, मतलब बेडशीट वगैरह मुझे आज चेंज करनी है क्योंकि काफ़ी दिन हो गए हैं इस बेडशीट को डले हुए। और आप सबको ना ये वाली बेडशीट मेरी बहुत पसंद आई और सबने मतलब कुछ पूछा भी कि कहाँ से ली, तो ये मैंने अमेज़न से ली थी और मुझे काफ़ी मतलब रीज़नेबल प्राइस में मिल गई थी ये जब सेल आई थी। तो अभी जो है ना आ, कल मेरी मम्मी भी आई हैं क्योंकि उनका ना आँख का ऑपरेशन हुआ है, उनकी आँख में लेंस डला है। तो भाई तो मेरा बेंगलोर रहता है, बट वो भी एक दो महीने की छुट्टी लेकर आया था ना, तो उसने सोचा कि मम्मी की आँख बनवा कर चला जाएगा वो। तो अभी बस मम्मी, भाई और भाभी आए हुए थे संडे में, तो हम सब ने मिलकर मैच देखा था और गुस्सा भी सबको एक साथ आ रहा था, बट क्या कर सकते हैं। तो अभी तो जो है ना सब मतलब भाई भाभी और मम्मी डॉक्टर के पास गए थे दिखाने के लिए। तो बस यहाँ पर मैं इतना अपने घर का काम ख़त्म कर रही हूँ। बेडशीट चेंज की मैंने काफ़ी दिन बाद, तो अच्छा लग रहा था। ये वाली बेडशीट डाली थी, थोड़ी सी मतलब मोटी है, तो ये ना इसी टाइम पर डल पाती है। उसके बाद मैं आ गई थी लिविंग रूम में।
तो वो सब तो गए हुए थे और अभी हिमांशु को भी आ, उनके ना मतलब हार्ट में कुछ प्रॉब्लम हो रही थी एक दो दिन से, तो वो भी जो है ना उन्होंने अपने चेकअप वगैरह कराए थे, तो उसकी रिपोर्ट कल शाम में आई थी, तो वो भी बस अभी निकलेंगे डॉक्टर को दिखाने के लिए। तो आप सब कह भी रहे थे कि दीदी व्लॉग नहीं आ रहे हैं डेली, तो बस यही कुछ रीज़न था। एक तो मतलब मेरी तबीयत भी थोड़ी सी ख़राब थी, सर्दी लग गई है मुझे, और काम भी मतलब थोड़ा सा ज़्यादा ही हो रहा था घर से लौटने के बाद, तो मतलब और एक अजीब सी ना बेचैनी हो रही थी मुझे, तो शूट वगैरह करने का ना इतना ज़्यादा मन नहीं कर रहा था। बट अब कोशिश करूँगी कि जैसे मेरे व्लॉग पहले आते थे ना वैसे ही मैं आपको अपने व्लॉग दूँ। बस आप सब जो है ना अपना प्यार मेरे ऊपर ऐसे ही बनाए रखिएगा, तो मैं थोड़ी सी ना मोटिवेट होती रहती हूँ, नहीं तो व्यूज़ वगैरह अच्छे नहीं आते तो फिर डीमोटिवेट हो जाते हैं। तो यहाँ पर मैं बस क्लीनिंग कर रही थी घर की, और देखिए अब हिमांशु भी चले गए हैं डॉक्टर को अपनी रिपोर्ट वगैरह दिखाने के लिए। तो उनको भी ना मतलब थोड़ा सा चेस्ट में पेन वगैरह हो रहा था, तो वो तुरंत ही मतलब जैसे ही उनको लगा ना थोड़ा, तो अगले दिन ही टेस्ट कराने चले गए थे और रिपोर्ट आई थी, तो फिर आज दिखाने के लिए गए हैं डॉक्टर को रिपोर्ट। तो वो भी चले गए। अब घर में बस मैं अकेली थी, डुग्गू स्कूल गया हुआ है। तो यहाँ पर फटाफट से बस घर की क्लीनिंग करूँगी। तो अभी झाड़ू वगैरह तो सब लगा दी थी और यहाँ पर मैं डस्टिंग कर रही हूँ। आप सब बताइएगा कि किस किस ने वर्ल्ड कप का मैच देखा। मैं मतलब काफ़ी दिन बाद आपसे जिक्र कर रही हूँ, बट बीच में व्लॉग मैंने वो पहला वाला डाला था और जुकाम हो रहा था ना, थोड़ा सा बोलने में भी दिक्कत हो रही है मुझे, नाक ना बंद हो जा रही है, तो उससे ना बोलने में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। तो मैच मतलब अगले ये मंडे वाले दिन भी ना मतलब मुझे तो हिमांशु ने टीवी देखने ही नहीं दिया, हाईलाइट्स वगैरह भी। जब लगा ना कि इंडिया हार जाएगी तो भाई ने और हिमांशु ने दोनों ने टीवी बंद कर दिया, देखने भी नहीं दिया कि अब कुछ नहीं रखा है। सबको गुस्सा आ रहा था, बट होता है कभी कभी। हमारी टीम ने बहुत अच्छा जो है अभी तक वर्ल्ड कप में मैच खेले थे, बट होता है ना जब एक दिन बुरा होता है, तो वही दिन था आज इंडिया का। बुरा तो हमें भी लगा, बट क्या कर सकते हैं, कोई नहीं, बस यही प्रे करते हैं कि नेक्स्ट वर्ल्ड कप जो है ना हम ही जीते। तो यहाँ पर देखिए डस्टिंग वगैरह मैंने की अच्छे से, और अभी जो है ना जैसे कि छुट्टियों में घर गए थे तो मेरे कुछ काम ना पेंडिंग पड़े हुए हैं, जैसे कि अभी तक ब्लैंकेट नहीं निकले हैं। कबर्ड जो थी ना, मैंने अपना वाला पोर्शन तो क्लीन कर लिया था, हिमांशु वाला पोर्शन अभी रह रहा है। और जो उनकी अलम वो है ना, जहाँ पर हिमांशु का जो ऑफिस है रूम, उसकी कबर्ड भी नहीं हो पाई है। तो ये सब काम ना अभी देखती हूँ कब कर पाती हूँ। अभी तो मतलब मम्मी वगैरह आई हुई है ना, तो थोड़ा बातों में टाइम मतलब निकल जाता है। काम करने का इतना मन भी नहीं करता क्योंकि मेरी मम्मी बहुत कम आती हैं यहाँ पर, आती भी हैं तो वही जो है ना एक आध दिन के लिए। बट अभी उनका आँख का ऑपरेशन हुआ है तो अभी वो आई हैं तो अभी तो रुकेंगी थोड़ा दिन। और इस चीज़ से भी ना कुछ लोगों को प्रॉब्लम होने लगती है, बट मैं मतलब कोशिश करती हूँ कि इस चीज़ को जो है ना इग्नोर करना सीखूँ कि जिसे प्रॉब्लम है ना तो होने दो, ये तो लाइफ का पार्ट है आपकी, कि मतलब किसी ना किसी बात से लोगों को प्रॉब्लम होती ही रहती है। तो चलिए ये सब छोड़िए। और अभी जो है ना दोपहर का टाइम था, मंडे का दिन था, तो मैंने हेयर वॉश किए थे और फिर जो है मैं आ गई थी किचन में खाना बनाने के लिए। तो आज मिक्स दाल बन रही थी, जो चने की दाल और उड़द को मिलाकर बनाई जाती है वो। तो यहाँ पर बस मैंने सिंपल सी दाल बनाई है, प्याज का तड़का लगाया है और टमाटर वगैरह डालकर इसको अच्छे से यहाँ पर फ्राई करूँगी। अभी तक वो सब मतलब हॉस्पिटल से नहीं आए थे, तो मैं यहाँ पर जो है फटाफट से खाना बना रही हूँ जिससे कि डुग्गू के आने तक बना सकूँ और फिर बस हम सब बैठ कर जो है ना लंच कर लेंगे। तो दाल तो पकने के लिए रख दी थी, अभी मैं यहाँ पर चावल रख रही हूँ। तो हुआ क्या, फिर जो है ना मेरी बुआ की बेटी है, उसका फ़ोन आ गया था कि दीदी मैं आऊँगी इवनिंग में और मतलब मामी जी की खबर भी ले लेंगे, उनका आँख का ऑपरेशन हुआ है और उसे कुछ काम भी था, तो वो आई थी। तो अभी बस फिर मैंने कोई और शूट नहीं किया, ये शाम का ही शूट है। तो वो आए थे तो हमने कुछ नाश्ता वगैरह मंगाया था बाहर से। और ये जो बर्फ़ी आप देख रहे हैं ना, मिठाई जिस पे बादाम लगे हैं, ये मेरी मम्मी लेकर आई थी, बहुत सारी मिठाई लेकर आई थी वो। और घर से सामान इतना सारा लेकर आई थी ना, मतलब मैं ना उस दिन शूट करना भूल गई, नहीं तो मैं आप सबको दिखाती। वो ना मतलब हार्डली एक वीक रुकेंगे और जो खाने पीने का सामान है ना वो एक महीने का लेकर आए थे। हिमांशु तो मतलब गुस्सा भी कर रहे थे कि मम्मी आप इतना सारा सामान क्यों लेकर आए हो। आ, मैं ना आपको फिर कभी दिखाऊंगी। एक जो कट्टा होता है ना, बोरी बोलते हैं सब, वो भरकर वो चावल लाई हैं, आटा लाई हैं, घी, तेल और पता नहीं खिचड़ी वगैरह, पता नहीं क्या क्या, मतलब जो भी सामान खाने में लगता है वो सब लेकर आई हैं अपने लिए। तो मैं तो हंस रही थी मम्मी को कि क्या आपको यहाँ पर खाना नहीं मिलता, आप इतना सारा सामान लेकर आए हो। तो वही है, क्योंकि जो बेटी के माँ बाप होते हैं ना, हमारे यहाँ यही है कि बेटी के यहाँ का कुछ खाते नहीं हैं और ऊपर से फिर मम्मी पैसे देकर भी जाती हैं।
तो यही रीत चलती आई है पहले से कि बेटी के यहाँ का खाते नहीं हैं, बट मैं तो यही बोलती हूँ अपने मम्मी पापा को कि आजकल ऐसा कुछ नहीं है, बट उनकी मतलब विचार हैं तो फिर ज़्यादा कुछ हम बोल भी नहीं सकते। तो यहाँ पर ना बस उनके लिए हमने चाय वगैरह बनाई थी और नाश्ता वगैरह रेडी था, तो हम सबने भी वही नाश्ता खाया। तो उसे खाने के बाद ना बहुत हैवी हो गया था। फ्राइड मोमोज़ थे, चाउमीन थी और एग रोल था और मीठा भी था। तो सब बैठे थे, ऐसे ही हँसी मजाक चल रहा था और मतलब अच्छा लगता है जब आप अपने भाई बहनों से मिलते हैं जिनके साथ अपने आपने अपना बचपन बिताया हुआ होता है। तो जो मेरी बुआ की बेटी है ना, वो भी हमारे घर बहुत आती थी छुट्टियों में रहने। तो सब मिले ना तो काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी देर तक हम बैठे रहे और बस फिर वो जो है ना चले गए थे, क्योंकि नेक्स्ट डे सभी का स्कूल था, उसकी बेटी का भी स्कूल था। और फिर मैं यहाँ पर जो है ना यूटेंसिल क्लीन करने आ गई थी। और क्योंकि हमने सबने इतना हैवी नाश्ता कर लिया था ना, शाम का टाइम मतलब पाँच साढ़े पाँच बजे का टाइम होगा, तो फिर खाना खाने का किसी का भी मन नहीं था। तो अभी तो सब मना ही कर रहे थे, तो फिर देखते हैं अगर किसी का मन हुआ खाने का तो फिर देखती हूँ कि क्या बनेगा। अभी तो बस मैंने जितने भी बर्तन थे सिंक में वो सारे क्लीन किए, इन सबको जो है रखा और फिर मैंने दीपक वगैरह जलाया था, जो कपड़े वॉश हुए थे वो उतार कर रखे थे और इतना भाभी ने उन्हें फोल्ड वगैरह किया तो मैंने इतना बर्तन क्लीन कर दिए। तो जब घर में आप एक से दो पर्सन होते हैं ना काम करने वाले, तो काम थोड़ा जल्दी भी हो जाता है। जैसे कि आजकल मेरा हो रहा है, थोड़ा सा जल्दी हो जाता है। अकेली रहती हूँ तो टाइम लगता है, बट भाभी हैं तो काफ़ी हेल्प हो जाती है। अभी जो है ना काउंटर टॉप को बस थोड़ा सा इस पर चाय वगैरह गिर गई थी तो मैं इसको क्लीन कर रही थी। साथ ही गैस पर भी ना थोड़ी सी चाय उबल गई थी आज मुझसे, हल्की सी, तो वो तब तो क्लीन की नहीं। और फिर अगर आप हाथ के हाथ क्लीन ना करो ना तो वो थोड़ी सी मतलब वहाँ पर स्टिक हो जाती है। तो मैंने उस पर थोड़ा सा पानी डाला और फिर पानी डालकर ना वो थोड़ा सा गीला हो जाता है, तो ईज़िली जो इस तरह के हार्ड वो लग जाते हैं ना स्टेन वगैरह, तो वो ईज़िली रिमूव हो जाते हैं। तो बस यहाँ पर अच्छे से क्लीन की। और फिर क्या हुआ, लास्ट नाइट ना अभी तक मैं और डुग्गू जो दोहर होती है ना कॉटन वाली, वो ही ओढ़ रहे थे। कल रात मुझे बहुत ज़ोर से ठंड लगी और फिर जो है ना मेरा गला पकड़ गया, और जब गला पकड़ा तो मतलब वही जुकाम, खांसी, फीवर सा लगना ये सब शुरू हो गया। तो हिमांशु ने मुझे डांटा भी कि अब ब्लैंकेट ओढ़ने का टाइम है, तुम दोनों वो दोहर ही ओढ़ कर रखते हो। तो अभी तो हमने ना एसी ब्लैंकेट निकाले हुए थे, तो जब मुझे ठंड लगी तो मैंने फिर ऊपर से ये बैग निकलवाया हिमांशु से, जिसमें कि कुछ ब्लैंकेट रखे रहते हैं मेरे, और बस इसी में मैं ये देख रही थी कि कौन सा वाला निकालूं।
और आ, मतलब ब्लैंकेट निकालना इस टाइम पर मतलब ज़रूरी भी है, क्योंकि नोएडा में क्या है एकदम से ठंड आती है, आपको पता नहीं चलता। और मेरा अभी तो जो है दिवाली से पहले ही कुछ दिन पहले ही जुकाम वगैरह ठीक हुआ था और अब फिर से जो है ना गला पकड़ गया है। तो यहाँ पर बस मुझे जो ब्लैंकेट निकालना था वो मैंने निकाला और उसके बाद मैं उसको रूम में डालूँगी। और मैं जब भी कपड़े स्टोर करती हूँ ना सर्दियों में तो नेपथलीन की जो बोल होती है ना हर बॉक्स में और हर तरह के जो भी ऑर्गेनाइज़र है ना वो रखती हूँ, तो फिर कपड़ों में ना अजीब सी स्मेल नहीं आती है। तो ब्लैंकेट तो मैंने निकाल लिया था, बैग रखवा दिया हिमांशु से फिर से ऊपर, और फिर जो कपड़े फोल्ड किए थे भाभी ने तो उनको मैं उनके प्लेस पर रख रही हूँ, क्योंकि आ, मतलब जब आपके घर कोई आता है ना तो चीज़ों को कहाँ पर रखना है ये पता नहीं होता, तो उन्होंने फोल्ड कर दिए थे और फिर अरेंज मैंने करके रख दिए थे। उसके बाद हिमांशु ने भी बोला कि मेरे लिए भी ना ए, मेरा वाला एसी ब्लैंकेट निकाल दो, तो उन्हें ना ये वाइट वाला ब्लैंकेट बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैंने यही निकाला। ये मुझे मेरी बुआ जी ने दिया था और काफ़ी सॉफ्ट है और सच में बहुत अच्छा है। एक ब्लैंकेट और है मेरा एसी ब्लैंकेट, वो डबल वाला है, वो ना मुझे कहीं नहीं मिल रहा था, तो मैं फिर से एक बार चेक कर रही थी बेड में कि कहीं पर मिल जाए, बट वो नहीं मिला। तो मुझे लग रहा था कि शायद जो हैवी वाले ब्लैंकेट है ना वो उनके साथ कहीं पर रखा है, जब वो निकलेंगे तभी मिल पाएगा। फिर मैंने जो ये ब्लैंकेट निकाला था अपने लिए, इसको मैंने बेड पर डाल दिया था, क्योंकि अब तो थोड़ी देर में सोना ही था, तो मैंने इस पर यहाँ पर ये ऐसे डाल कर रख दिया और फिर मैं चली गई थी किचन में। तो अभी डिसाइड ये हुआ, सबसे पूछा, किसी को भी भूख नहीं थी ज़्यादा, बट डुग्गू के और मम्मी के लिए तो कुछ ना कुछ बनाना ही था। तो फिर डिसाइड हुआ कि जो मूंग मसूर की दाल होती है ना वो बनेगी। मेरे भाई ने, भानु ने बोला कि उसको तो उसका ना मतलब पानी जो मतलब दाल कह सकते हैं, सूप जो कुछ भी, उसे तो सूप टाइप पीना है दाल का, और डुग्गू और मम्मी के लिए रोटी बन जाएंगी। तो यहाँ पर बस मैंने तो खाया नहीं था, बिल्कुल भी भूख नहीं थी, तो मैं यहाँ पर जो मूंग मसूर की दाल होती है ना उसको भिगा कर रख कर यहाँ पर मतलब रख रही हूँ थोड़ी देर, और उसके बाद ही जो है ना उसमें तड़का लगाऊंगी घी का, क्योंकि अभी तो किसी को जल्दी से भूख है नहीं, बट डुग्गू का स्कूल है तो इसलिए थोड़ा जल्दी भी करना पड़ रहा है। तो मैंने फिर सोचा कि चलो हाथ के हाथ ना इसको मैं इसमें मतलब दाल में तड़का लगा ही देती हूँ। और यहाँ पर सब बैठे हुए थे ना तो बातें चल रही थी, हंसी मजाक चल रहा था सबका। और मतलब जब भाई बहन वगैरह आते हैं ना तो घर का माहौल ही चेंज हो जाता है। नहीं तो बस मैं अकेली ही रहती हूँ, हिमांशु अपने काम में लगे रहते हैं, बट जब कोई आता है ना तो अच्छा लगता है। स्पेशली जब मेरे भाई बहन आते हैं ना। मेरी बहन तो वो तो एक डेढ़ साल में एक बार ही आ पाती है क्योंकि वो बहुत आसाम रहती है। दूसरी जो मतलब दीदी हैं वो भी हरिद्वार रहती हैं, तो वो भी एक साल में डेढ़ साल में ही आ पाती हैं। तो बस इस तरह से रहता है। और यहाँ पर ना मैंने कुकर चढ़ा दिया था और देसी घी में जो है ना मैंने दाल में तड़का लगा दिया था। उसके बाद मैंने कुछ भी शूट नहीं किया। ये नेक्स्ट मॉर्निंग का है। यहाँ पर कुछ सब्जियाँ मंगवाई थी, जैसे बथुआ, बथुए का रायता और पराठे खाने का मेरा बहुत मन था तो ये मंगाई थी। हिमांशु ने अपने लिए ब्रोकली मंगाई थी सैलेड के लिए। तो इस तरह से बस मेरा रूटीन रहा ये आ, मतलब मंडे का। थोड़ा सा बिज़ी था पर अच्छा लगा, guest आते हैं और जब आपके साथ के आते हैं ना तो और भी अच्छा लगता है। तो बस गाइज़ यही थी आज की वीडियो। आई होप आप सबको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, हो सके तो अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में आप शेयर भी कर सकते हैं। चलिए मिलती हूँ आपसे एक नए दिन में एक अच्छे से व्लॉग के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए।